धन्तेरस आने वाला धन्तेरस के दिन रासी के अनुसार वैसे तो खरिदारी करना ही सुमाना जाता है लेकिन अगर रासी के अनुसार खरिदारी करे तो माना जाता है कि और ज्यादा सुफल की प्राप्ति होती है तो रासी के अनुसार जाता को किन-किन वस्तुओं को खरिदन चाहिए हरहर महादेव जैवाब बैदिनात धन तेरस के नाम से ही लोग यह समझ जाते हैं कि उस दिन कुछ खरीदना है क्या खरीदना है क्यों खरीदना है धन तेरस उसका नाम है धन त्रियोदसी त्रियोदसी के दिन ही धनवंतरी अमृत कलस ले करके इस धर्ती पर आये थे प्रादुर्बार हुआ था वहां अमोह रतन जिसको की अमृत कहा जाता है समुद्र मंथन के समय धनवंतरी जी आये और अमृत कलस जोकी संजीवनी का काम करता है आदमी को हर दवा विमारी में का जो काम आता हुआ धनवंतरी जी का ही है तो उस दिन मा लक्षमी की क्रपा विसेश रूप से होती है तो शामान कुछ ने कुछ वस्तू ऐसा स्थाई वस्तू खर दें जो आपके घर में बरकरार रहे जदी आप रासी के अनुसार खरिते हैं कि आपकी रासी कौन है यह जान करके कि हम जदी मैस रासी का हैं तो मैस रासी वाले को क्या खरिदना चाहिए यह सुभ माना जाता है तो आप रासी के हिसाब से मैस रासी वाले जो है वो चांदी के वरतन खर दें वो आपके लिए सुभ रहेगा ब्रिसभ रासी वाले सादा कपड़ा खर दें या चांदी क या कोई वर्तन खरीद सकते हैं, गनेश जी की मुर्ति लक्ष्मी के साथ आप खरीद सकते हैं, पिर सब रासि वाले, मिथून रासि वाले पीतल का वर्तन खर दें, और कर्क रासि वाले चान्दी का एक सिक्का खरीद लें, अच्छा रहेगा, या सफेद वस्तु को खरीद ल सिंग रासी वाले वाहन खरिदे जदि आप वाहन खरिदने वाले हैं तो वाहन या कोई आभुसन खरिद ले अच्छा रहेगा कन्या रासी वाले भी आभुसन प्रॉपर्टी जमीन जायदा जदि खरना चाहते हैं तो धंतेरस के दिन कर दे जमीन का बैना देना हो, तो धनतेरस के दें, बात करना हो, और तुला रासी वाले जाडू खर दें, सबसे सस्ती, जाडू खरिद कर लें, आपकी रासी के नुसार आपके लिए बहुत अच्छा है, फैदा कारक होगा, और बृस्चिक वाले धनिया खर दें, धनिया जो है वह खरिद सकते हैं मकर रासी वाले पीले वस्तु खर दे या पीला कपड़ा कर दे जाड़ू भी खरिद सकते हैं और कुम्ब रासी वाले गनेस जी की लक्षमी खर दे या गनेस लक्षमी का जो फोटो होता है मिट्टी का बना हुआ उसको खरिद ले या सफेद वस्तु खर दे या सिक्का खरिद सकते हैं, उनके लिए सुब होगा, मीन राशी वाले के लिए सोने का बरतन हो, सोने का सामान हो, आभुसन हो, जदी सोना नहीं खरिद सकते हैं, तो फीतल का ही बरतन खर दें, लेकिन मीन राशी वाले कोई बरतन निस्चित खरिद करके घर लाएं, और वह स् हाई धन उसमें लक्ष्मी जी का पूजा करें आपके घर में धन की बढ़ोत्तरी निस्चित रूप से होगा।